Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? चलिए आज आपको बताती हूँ बहुत सारे House Plants के बारे में और उनके नाम के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, हम Nursery में जाते हैं या फिर हमें प्लांट्स के नेम नहीं पता होते हैं तो हमें वो प्लांट मांगने में बहुत दिक्कत होता है। तो आज चलिए मैं आपको कुछ प्लांट के नाम बताती हूँ। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं इसे Turtle vine कहते हैं। बहुत जल्दी Grow होने वाला प्लांट है। और ये देखिए ये Croton, इसकी कई वैरायटीज़ होती हैं, देसी और बेंगलोरी कई वैरायटीज़ में आता है और कई इसकी लीव्स का शेप भी बहुत सारे डिज़ाइन में मिल जाता है। ये देखिए, और इसके बाद मैं आपको एक देसी वैरायटी भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये Croton की देसी वैरायटी है। इसमें जो लीव्स का वेरिएशन होता है वो बहुत स्लो होता है, बेंगलोरी वाले में बहुत जल्दी हो जाता है। और ये देखिए ये भी बेंगलोरी Croton है। ये बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल होता है और अगर आपको अपने गार्डन में कलर ऐड करना है तो Croton को अभी ऐड कर लीजिए। और ये देखिए ये Drecena, ये रेड वाला Drecena है मेरे पास। ये five to six feet height तक ये जाता है अगर आपने गमले में लगाया है। और ये ये भी Drecena की एक दूसरी वैरायटी है, इसे Song of India कहते हैं। बहुत खूबसूरत दिखने वाला प्लांट है, Cutting से भी Grow हो जाता है। और आप चाहें तो इसका प्लांट लाकर लगा लीजिए या फिर ये प्लांट पुराना होने के बाद नीचे पप्स निकालता है। ये देखिए एग्लोनिमा है। एग्लोनिमा का ये Chinese evergreen इस प्लांट को कहते हैं। एग्लोनिमा में भी बहुत सारी वैरायटीज अवेलेबल हैं। इसके बाद ये देखिए Lipstick aglonima है, बहुत खूबसूरत दिखता है ये। और आपको दिखाती हूँ इस प्लांट में ना ऐसे नीचे से पप्स निकल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे तो। और ये देखिए अब दिखाती हूँ आपको फर्न। ये देखिए ये Foxtail fern है, ऐसे मैंने इसे hanging basket में लगाया है। और इसके बाद है ये देखिए Asperagus fern. फर्न को आप सेमी शेड में रखिए, बहुत ज़्यादा धूप में मत रखिए, नहीं तो इसकी लीव्स जलने लगती हैं। और इसके बाद जो दिखाती हूँ मैं आपको, ये है Boston fern. इन फर्न को ना पानी बहुत पसंद है, मतलब कि आप इनको स्प्रे कर दे करते रहिए। ह्यूमिड ह्यूमिड एरिया में ये बहुत अच्छे से Grow करते हैं। और अब बात करते हैं पाम की। ये देखिए ये है Chinese palm, इसे Table palm भी कहते हैं। और इसके बाद आपको दिखाती हूँ ये है Areca palm. ये जो आप देख रहे हैं वाइट वाइट सा, हमारे यहाँ पेंटिंग का काम जब हो रहा था तब इसके लीव्स पे ऐसा पेंट गिर गया और इसका कलर ऐसा हो गया है। ये भी नीचे से छोटे पप्स निकालता है। और ये इस पाम का नाम मुझे नहीं पता है, ये एक प्लांट के साथ लगा हुआ था, फिर मेरे बेटे ने इसे छोटे से इस पॉट में लगा दिया है। और ये देखिए स्नेक प्लांट, स्नेक प्लांट भी बहुत सारी वैरायटीज़ में होता है। देखिए ये वेरीगेटेड और सिंपल दो वैरायटीज़ का होता है। ये लंबा वाला है और ये छोटा वाला है। ये इतना साइज़ में छोटा ही रहता है। बहुत खूबसूरत दिखने वाला ये भी प्लांट है और ये प्लांट एयर प्योरीफायर प्लांट भी है। इसके बाद ये है Pothos या इसे Money plant भी कहते हैं। ये सिंपल वाला Money plant है। इसके बाद ये देखिए ये मार्बल Money plant है। बहुत खूबसूरत दिखते हैं ये सारे प्लांट्स। और इसके बाद आपको दिखाती हूँ Singonium. ये देखिए ये हल्का वाइट वाला Singonium है। Singonium भी बहुत सारी वैरायटीज़ में अवेलेबल होता है। और इसके बाद ये देखिए ग्रीन वाला Singonium. इसके लीव्स का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है। और अब दिखाती हूँ आपको पिंक। ये देखिए पिंक Singonium, इसकी लीव्स पिंक होती हैं, बहुत सुंदर दिखता है ये प्लांट। मेच्योर होने के बाद इसकी लीव्स का कलर डार्क हो जाता है। ये देखिए केवड़ा, ये कॉमन तो नहीं है पर मुझे अच्छा लगता है, इसमें फ्लावर्स भी आते हैं। और ये वेरीगेटेड केवड़े का प्लांट है। ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा सा स्पाइडर प्लांट के जैसे दिखता है पर ये स्पाइडर प्लांट नहीं है। अब देखिए ये है कोलियस। कोलियस भी अनगिनत वैरायटीज़ में मिल जाता है। ये देखिए ये भी कोलियस का ही एक वैरायटी है। मेरे पास तीन वैरायटीज़ में अवेलेबल है कोलियस। और ये देखिए ये कलर और लीव्स का डिज़ाइन बहुत सारी मिल जाता है कोलियस में आपको। ये देखिए अगर आपको ऐसा कोई प्लांट दिखे तो ये है एडेनियम का प्लांट। इसका प्लांट एक जैसा ही होता है, बस इसका जो कॉर्डेक्स होता है उसका साइज चेंज होता है और इसके फ्लावर का कलर चेंज होता है। ये देखिए ये जो साइड में दिख रहा है ये थूजा या मोरपंखी का प्लांट है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत थोड़े से प्लांट्स और उनके नाम बता पाई हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगी। Thank you for watching. See you in next video. Bye bye.